नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के दो वर्ष पूरे होने पर केंद्र सरकार ने शिक्षा से जुड़ी कई पहलों का शुभारंभ किया। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने स्वच्छ और स्वस्थ पर्यावरण तक पहुंच को सार्वभौमिक मानवाधिकार घोषित किया। उच्चतम न्यायालय ने कहा कि उपासना स्थल अधिनियम एक ही धर्म के भीतर लागू नहीं किया जा सकता। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने स्पष्ट किया कि टाइगर रिजर्व के कोर क्षेत्रों में किसी नए निर्माण की अनुमति नहीं होगी। केंद्र सरकार के अनुसार प्रादेशिक क्षेत्राधिकार के विस्तार के बाद सीमा सुरक्षा बल को सफलता मिली और तंबाकू उत्पादों पर नई स्वास्थ्य चेतावनी को अधिसूचित किया गया। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के दो वर्ष पूरे होने पर केंद्र सरकार ने शिक्षा से जुड़ी कई पहलों का शुभारंभ किया। इन पहलों में शिक्षा और कौशल विकास के सभी क्षेत्रों को शामिल किया गया है। इनमें डिजिटल शिक्षा, नवाचार, शिक्षा पद्धतियों में समन्वय और कौशल विकास आदि जैसे क्षेत्र भी शामिल हैं। शुरू की गई पहलों की मुख्य विशेषताएं हैं। प्रौद्योगिकी प्रदर्शन के लिए भारतीय ज्ञान प्रणाली शिक्षा मंत्रालय नवाचार प्रकोष्ठ की स्थापना की जाएगी। इसके अलावा विद्यालयों में पिचहत्तर भारतीय खेलों की शुरुआत की जाएगी। स्थानीय कलाओं को बढ़ावा देने और समर्थन के लिए 750 स्कूलों में कलाशाला पहल शुरू की जाएगी। इसके अलावा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के साथ स्किल इंडिया की साझेदारी होगी। इसमें तीन वर्षीय डिग्री कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। इससे छात्रों को आजीविका के अधिक अवसर प्राप्त करने में भी मदद मिलेगी। इसके अलावा स्कूली शिक्षा में हो रहे सूक्ष्म सुधारों को बढ़ावा देने के लिए विद्या अमृत पोर्टल शुरू किया गया है। साथ ही वर्ष 2022-23 में विज्ञान और गणित के लिए 750 वर्चुअल लैब और सिमुलेटेड लर्निंग के परिवेश के लिए पिछहत्तर स्किलिंग ई लैब स्थापित की जाएंगी। स्कूल के प्राध्यापकों और शिक्षकों के समग्र उत्थान की राष्ट्रीय पहल शुरू की गई है, यानी कि निष्ठा, जिसका उद्देश्य आंगनबाड़ियों में प्रारंभिक बाल्यकाल की देखभाल और शिक्षा के लिए उच्च गुणवत्ता वाले शिक्षकों का प्रारंभिक कैडर तैयार करना है। छात्रों की रचनात्मकता, नवाचार, समस्या समाधान, कौशल और उद्यमिता कौशल को बढ़ावा देने के लिए स्कूल नवाचार नीति शुरू की गई है। ग्रामीण क्षेत्रों में छात्रों के लिए डिजिटल डिवाइड को समाप्त करने के लिए उच्च शिक्षा पोर्टल शुरू किया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जुलाई 2020 में जारी की गई थी। इसका उद्देश्य भारत की शिक्षा प्रणाली को भविष्य की जरूरतों के अनुरूप बदलना है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के मुख्य सिद्धांत: विविधता और स्थानीय संदर्भ का सम्मान और सभी पाठ्यक्रमों, शिक्षा कार्य और नीति में समानता और समावेशन तथा सभी शैक्षिक निर्णयों के आधार, सामुदायिक भागीदारी के जरिए परोपकारी, निजी और सामुदायिक भागीदारी के लिए प्रोत्साहन एवं सुविधाजनक बनाना, साथ ही प्रौद्योगिकी का उपयोग यानी कि अध्यापन और अधिगम में दिव्यांग छात्रों के लिए भाषा की बाधाओं को दूर करने में, शैक्षिक योजना और प्रबंधन में। इसके अलावा अवधारणात्मक समझ पर बल देना, न कि रटंत विद्या या परीक्षाओं के लिए पढ़ने पर बल देना। विशिष्ट क्षमता उत्पन्न करने के लिए प्रत्येक छात्र में इसे खोजना और पहचानना, गहन सोच और रचनात्मकता के लिए तार्किक निर्णय और नवाचार को प्रोत्साहन देना। इसके अलावा सतत शोध और शिक्षा विशेषज्ञों द्वारा निरंतर मूल्यांकन के माध्यम से समीक्षा करते रहना। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने स्वच्छ और स्वस्थ पर्यावरण तक पहुंच को सार्वभौमिक मानवाधिकार घोषित किया। भारत ने महासभा के एक संकल्प के पक्ष में मतदान किया है। ये संकल्प स्वच्छ, स्वस्थ और सतत पर्यावरण के अधिकार को मानवाधिकार का दर्जा प्रदान करता है। संकल्प में ये भी स्वीकार किया गया है कि स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय कानून से संबंधित है। ये इस बात की भी पुष्टि करता है कि इसके प्रसार के लिए पर्यावरण से जुड़े बहुपक्षीय समझौतों का पूर्ण कार्यान्वयन जरूरी है। ये संकल्प कानूनी रूप से बाध्यकारी नहीं है। इसे मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 1948 में शामिल नहीं किया गया है। इससे पहले वर्ष 2021 में जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने एक संकल्प पारित किया था। ये संकल्प स्वस्थ और सतत पर्यावरण तक पहुंच को सार्वभौमिक अधिकार के रूप में मान्यता प्रदान करता है। वर्ष 1972 में आयोजित स्टॉकहोम संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सम्मेलन का समापन पर्यावरण के मुद्दों को वैश्विक स्तर पर रखने के संकल्प के साथ हुआ था। इस संकल्प का महत्व ये भी था कि पर्यावरणीय अन्याय और संरक्षण में भेदभाव को कम करने में मदद मिलेगी। ये लोगों को सशक्त करेगा, विशेष रूप से जोखिमपूर्ण परिस्थितियों में रहने वाले लोगों को। इनमें पर्यावरणीय मानवाधिकार रक्षक, बच्चे, युवा, महिलाएं और देशज लोग शामिल हैं। ये संकल्प पृथ्वी के तिहरे संकट यानी जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता को नुकसान और प्रदूषण से निपटने के लिए महत्वपूर्ण है। पर्यावरण और मानवाधिकार से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों की बात करें तो भारत का संविधान अनुच्छेद 21 के तहत जीवन के मौलिक अधिकार की गारंटी देता है। इसमें बीमारी और संक्रमण के खतरे से मुक्त पर्यावरण का अधिकार भी शामिल है। अनुच्छेद 48 ए राज्य पर्यावरण की रक्षा और उसमें सुधार करेगा तथा देश के वनों एवं वन्य जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। वहीं अनुच्छेद इक्यावन ए जी के तहत प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है कि वो प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसमें सुधार करे। उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि उपासना स्थल अधिनियम एक ही धर्म के भीतर लागू नहीं किया जा सकता। उच्चतम न्यायालय ने जैन समुदाय के एक उप संप्रदाय द्वारा संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत दायर एक याचिका को खारिज कर दिया है। इस याचिका में अपने धार्मिक स्थलों के एक अन्य उप संप्रदाय द्वारा कथित तौर पर रूपांतरण के खिलाफ उपासना स्थल विशेष उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे को लागू करने की मांग की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे का ये अधिनियम किसी भी उपासना स्थल के रूपांतरण पर रोक लगाता है। साथ ही ये किसी भी उपासना स्थल के उस धार्मिक चरित्र को बनाए रखने के लिए प्रावधान करता है जैसा ये 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को था। अधिनियम के प्रमुख प्रावधानों के तहत धारा तीन में ये कहा गया है कि ये किसी भी धार्मिक संप्रदाय के उपासना स्थल के किसी अन्य धार्मिक संप्रदाय के उपासना स्थल में पूर्ण या आंशिक रूपांतरण पर रोक लगाता है। यहाँ तक कि ये धारा समान धार्मिक संप्रदाय के स्थल के किसी अन्य घटक के स्थल के रूप में रूपांतरण को भी रोकती है।
धारा चार दो इस अधिनियम के प्रारंभ पर 15 अगस्त उन्नीस को विद्यमान किसी भी उपासना स्थल के धार्मिक स्वरूप के परिवर्तन के संबंध में किसी भी अदालत के समक्ष लंबित कोई भी मुकदमा या कानूनी कार्रवाई समाप्त हो जाएगी। साथ ही कोई नया मुकदमा या कानूनी कार्रवाई शुरू नहीं की जाएगी। इस अधिनियम का महत्व ये भी है कि इस कानून के माध्यम से राज्य ने सभी धर्मों की समानता और पंथ निरपेक्षता को बनाए रखने के लिए एक संवैधानिक प्रतिबद्धता को लागू किया है। साथ ही अपने संवैधानिक दायित्वों को व्यवहार में लाने का प्रयास किया है। ये कानून भारत के पंथ निरपेक्ष मूल्यों की एक अनिवार्य विशेषता के रूप में, यानी कि पुरानी स्थिति में वापस जाने के खिलाफ रक्षा करता है। इसका मतलब ये है कि अधिकारों में पूर्व स्थिति में वापस लौटने का विचार नहीं होना चाहिए। अगली खबर जैव विविधता से संबंधित है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने स्पष्ट किया कि टाइगर रिजर्व के कोर क्षेत्रों में किसी नए निर्माण की अनुमति नहीं होगी। ये निर्णय 29 जुलाई 2022 को विश्व बाघ दिवस के अवसर पर एनटीसीए की 21वीं बैठक के दौरान लिया गया था। इस बैठक में कई निर्णय लिए गए, जैसे कोर क्षेत्र केवल बाघों तथा अन्य वन्य जीवों के विचरण करने और प्रजनन करने के लिए आरक्षित होंगे। इसमें प्रौद्योगिकी पर अधिक बल देने के साथ साथ समावेशी अवसंरचना विकास के लिए बेहतर प्रयास किए जाएंगे। इसके अलावा वन्यजीव संरक्षण के साथ समन्वय स्थापित करते हुए पर्यटन के विविधीकरण को भी बढ़ावा दिया जाएगा। बाघ संरक्षण का महत्व इसलिए भी है क्योंकि बाघ शाकाहारियों और वनस्पतियों के बीच संतुलन बनाए रखने में मदद करते हैं। ये पारिस्थितिकी तंत्र की बेहतरी के संकेतक होते हैं और ये पृथ्वी के पारिस्थितिक तंत्र में सामंजस्य बनाए रखते हैं। इसीलिए बाघ के संरक्षण के लिए कई कदम उठाए गए हैं, जैसे कि स्व स्थानीय संरक्षण के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था। इसके अलावा कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड यानी कैट्स मानदंड निर्धारित किए गए हैं। ये मानदंड बाघ स्थलों की ये जांच करने की अनुमति देते हैं कि क्या उनके प्रबंधन उपायों से बाघों का संरक्षण होगा। कैट्स मूल्यांकन लागू करने के लिए ग्लोबल टाइगर फोरम और विश्व वन्यजीव कोष भारत में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के भागीदार हैं। इसके अलावा बाघ संरक्षण के समक्ष कई चुनौतियां भी मौजूद हैं, जैसे कि बाघों की स्थिति रिपोर्ट 2018 के अनुसार भारत में प्रत्येक तीन बाघों में से एक बाघ रिजर्व क्षेत्रों के बाहर रहता है और इससे मानव तथा वन्यजीव संघर्ष बढ़ रहा है। मानव जनित गतिविधियों के कारण बाघों के पर्यावासों को नुकसान पहुंच रहा है। बाघों के अन्य जगह पुनर्वास की योजना एक जटिल प्रक्रिया है। इससे पर्यावास की पारिस्थितिकी में बदलाव होता है। वर्ष 2019 में जारी अखिल भारतीय बाघ अनुमान के मुताबिक भारत में अब दो हजार नौ सौ सड़सठ बाघ हैं। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बाघ हैं। इसके बाद कर्नाटक और उत्तराखंड का स्थान है। बाघ की स्थिति की बात करें तो आईयूसीएन में इसकी स्थिति एंडेंजर्ड की है। भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत बाघ अनुसूची एक में सूचीबद्ध है और वन्य जीवों एवं वनस्पतियों की लुप्तप्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभिसमय यानी साइट्स के परिशिष्ट एक में बाघ सूचीबद्ध है।
केंद्र सरकार के अनुसार प्रादेशिक क्षेत्राधिकार के विस्तार के बाद सीमा सुरक्षा बल को सफलता मिली है। सरकार ने लोकसभा को सूचित किया है कि बीएसएफ ने ड्रग्स और अन्य प्रतिबंधित वस्तुओं की तस्करी को रोकने में सफलता हासिल की है। ये सफलता पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ लगी भारत की सीमाओं पर तैनात बीएसएफ के प्रादेशिक क्षेत्राधिकार में विस्तार के बाद मिली है। इससे पहले वर्ष 2021 में गृह मंत्रालय ने पंजाब, पश्चिम बंगाल और असम में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के भीतर बीएसएफ के क्षेत्राधिकारों को 15 किलोमीटर से बढ़ाकर 50 किलोमीटर कर दिया था। बीएसएफ को सीमा सुरक्षा बल अधिनियम 1968 के प्रावधानों के तहत वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में पुलिस की कुछ शक्तियां दी गई थीं। कुछ संशोधनों को वर्ष 1973 और वर्ष 2014 में अधिसूचित किया गया था। भारत नेपाल सीमा की रक्षा करने वाले सशस्त्र सीमा बल को भी दंड प्रक्रिया संहिता के तहत पुलिस और अन्य जांच एजेंसियों की शक्तियां दी गई हैं। इस कदम का महत्व ये है कि ये सीमा पार अपराधियों की बदली हुई रणनीतियों को देखते हुए सीमाओं पर सुरक्षा बढ़ाने के अलावा इससे एकरूपता आएगी। बीएसएफ को कई तरह की जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। ऐसे में कार्रवाई क्षेत्र में पहुंच बढ़ने से बीएसएफ की प्रभावशीलता में भी वृद्धि होगी। जम्मू कश्मीर और पंजाब में ड्रोन द्वारा हथियार और नशीली दवाओं को गिराने की बढ़ती घटनाओं के कारण भी ये कदम उठाना जरूरी हो गया था। तंबाकू उत्पादों पर नई स्वास्थ्य चेतावनी को अधिसूचित किया गया। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने सभी तंबाकू उत्पाद पैकेजों के लिए निर्धारित स्वास्थ्य चेतावनियों के नए सेट को अधिसूचित किया है। इसके लिए सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद पैकेजिंग और लेबलिंग नियम 2008 में संशोधन किया गया है। 1 दिसंबर 2022 को या उसके बाद निर्मित, आयातित या पैक किए गए सभी तंबाकू उत्पादों पर एक नए चित्र के साथ शाब्दिक स्वास्थ्य चेतावनी तंबाकू यानी दर्दनाक मौत प्रदर्शित की जाएगी। नई स्वास्थ्य चेतावनी 12 महीने की अवधि के लिए होगी। तंबाकू का उपभोग कई दीर्घकालिक बीमारियों का कारण बनता है। इनमें कैंसर, फेफड़े की बीमारी, हृदय रोग और स्ट्रोक शामिल हैं। इसकी वजह से प्रत्येक वर्ष 13 लाख से अधिक मौतें होती हैं। Global adult tobacco survey India के अनुसार भारत में लगभग 26.7 करोड़ वयस्क तंबाकू का उपभोग करते हैं। ये कुल वयस्क आबादी का 29 प्रतिशत हैं। भारत में तंबाकू के उपयोग के प्रचलित रूप हैं धुआं रहित तंबाकू, आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले उत्पाद जैसे कि खैनी, गुटखा, तंबाकू युक्त सुपारी और जर्दा इत्यादि। इसके अलावा धूम्रपान के रूप में तंबाकू का उपयोग बीड़ी, सिगरेट और हुक्के में भी किया जाता है। तंबाकू के इस्तेमाल के खिलाफ शुरू की गई पहलों की बात करें तो आपको बता दें कि राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। तंबाकू उत्पाद के पैकेट के मुख्य भाग के पिचासी प्रतिशत हिस्से में निर्धारित स्वास्थ्य चेतावनी प्रदर्शित की जाती है। शिक्षण संस्थानों को तंबाकू मुक्त बनाने के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं।
और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। परिवार न्यायालय संशोधन विधेयक 2022। लोकसभा ने हिमाचल प्रदेश और नागालैंड में पहले से स्थापित परिवार न्यायालयों को वैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए एक विधेयक पारित किया है। ये विधेयक परिवार न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में संशोधन करता है। इस अधिनियम में परिवार और विवाह से संबंधित विवादों से निपटने के लिए राज्यों द्वारा परिवार न्यायालयों की स्थापना का प्रावधान किया गया है। कई राज्यों में इस अधिनियम को लागू होने की तारीखों को अधिसूचित करने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। हिमाचल प्रदेश और नागालैंड ने अधिनियम के तहत अपने राज्यों में परिवार न्यायालयों की स्थापना की है। हालांकि केंद्र सरकार ने इन राज्यों में अधिनियम के अनुप्रयोग का विस्तार नहीं किया है। म्यांमार या मलेशिया इंडिया सिंगापुर ट्रांजिट यानी मिस्ट। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने तटीय विनियमन क्षेत्र की मंजूरी के लिए चेन्नई में मिस्ट कॉरिडोर बनाने का सुझाव दिया है। मिस्ट एक अंतर्राष्ट्रीय सबमरीन केबल संचार नेटवर्क है। ये नेटवर्क भारत को म्यांमार, थाईलैंड, मलेशिया और सिंगापुर से जोड़ने के लिए समुद्र के नीचे से गुजरेगा। ये एशिया में सुरक्षित, विश्वसनीय, मजबूत और किफायती दूरसंचार सुविधाएं प्रदान करेगा। इसका मुख्य ट्रंक रूट सिंगापुर में तुआस से भारत में मुंबई तक होगा। मिस्ट केबल की कुल लंबाई इक्यासी सौ किलोमीटर है। प्रमुख उद्योग यानी कोर उद्योग। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के मुताबिक आठ प्रमुख उद्योगों के सूचकांक में जून 2022 में 12 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। पिछले वर्ष जून 2021 में ये वृद्धि 9.4 प्रतिशत थी। इस सूचकांक में चयनित आठ प्रमुख उद्योगों में उत्पादन के संयुक्त और अलग अलग प्रदर्शन को मापा जाता है। पेट्रोलियम रिफाइनरी उत्पाद को इसमें अट्ठाईस दशमलव शून्य चार प्रतिशत का भारांश दिया जाता है। विद्युत को उन्नीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत का, इस्पात को सत्रह दशमलव नौ दो प्रतिशत का, कोयले को दस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, कच्चे तेल को आठ दशमलव नौ आठ प्रतिशत, प्राकृतिक गैस को छह दशमलव आठ आठ प्रतिशत, सीमेंट को पाँच दशमलव तीन सात प्रतिशत और उर्वरक को दो दशमलव छह तीन प्रतिशत का भारांश दिया जाता है। इन आठ प्रमुख उद्योगों में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक में शामिल मदों के भारांश का चालीस दशमलव दो सात प्रतिशत भी शामिल है। इन उद्योगों का भारतीय अर्थव्यवस्था पर व्यापक प्रभाव पड़ता है। साथ ही ये अन्य उद्योगों को भी महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करते हैं। इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज। प्रधानमंत्री ने गांधीनगर में भारत का पहला आईबीएक्स लॉन्च किया है। इसका शुभारंभ Gujarat international finance tech city के अंतर्गत वित्तीय सेवा केंद्र में किया गया है। इससे देश में सोने की मानक कीमत सुनिश्चित की जा सकेगी। ये छोटे सर्राफा विक्रेताओं और ज्वेलर्स के लिए कीमती धातु में व्यापार करना तथा पारदर्शिता लाना आसान बनाएगा। गौरतलब है कि भारत दुनिया में चीन के बाद सोने का दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने आईएफएससी प्राधिकरण के मुख्यालय भवन की आधारशिला भी रखी है। ये संयुक्त अरब अमीरात, सिंगापुर और हांगकांग में स्थापित आईएफएससी की तर्ज पर भारत का पहला और एकमात्र आईएफएससी है।
क्रिप्टो जैकिंग। क्रिप्टो जैकिंग एक साइबर हमला है। इसका पता लगाना मुश्किल है। इसमें एक कंप्यूटिंग डिवाइस को हमलावर हैक कर लेता है। इसके बाद वो अवैध रूप से क्रिप्टो करेंसी के कॉइन माइनिंग के लिए इसके संसाधनों का उपयोग करता है। कॉइन माइनिंग एक वैध और प्रतिस्पर्धी प्रक्रिया है। इसका उपयोग नए क्रिप्टो कॉइन्स को प्रचलन में लाने या नए लेन देन को सत्यापित करने के लिए किया जाता है। इसमें ब्लॉकचेन में जोड़े जाने वाले सत्यापित लेन देन के ब्लॉक्स उत्पन्न करने के लिए जटिल कंप्यूटेशनल समस्याओं को हल करना शामिल है। हेपेटाइटिस। प्रत्येक वर्ष 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य वायरल हेपेटाइटिस के बारे में जागरूकता पैदा करना है। इस वर्ष की थीम है bringing hepatitis care closer to you. Hepatitis का अर्थ है यकृत की सूजन। हेपेटाइटिस के पांच मुख्य वायरल वर्गीकरण हैं, hepatitis A, B, C, D और ई। प्रत्येक प्रकार के वायरल हेपेटाइटिस के लिए अलग अलग वायरस जिम्मेदार होते हैं। ये एकमात्र ऐसा संचारी रोग है जिसके कारण मृत्यु दर में वृद्धि हो रही है और इसका कारण है शराब का सेवन, उत्तेजक प्रतिक्रिया, संक्रमित रक्त या शरीर के तरल पदार्थ के संपर्क में आना। विश्व स्वास्थ्य संगठन वायरल हेपेटाइटिस के लिए एकीकृत क्षेत्रीय कार्य योजना 2022 से 2026 विकसित कर रहा है। लोकटक झील। मणिपुर सरकार ने लोकटक झील पर तैरते हुए घरों और मछली पकड़ने के लिए बने ढांचों को हटाने का आदेश दिया है। लोकटक झील पूर्वोत्तर भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। इसमें कई फुमडी या वनस्पति राशियां पाई जाती हैं। इस कारण से इसे फ्लोटिंग लेक भी कहा जाता है। फुमडी अपघटन के विभिन्न चरणों में मिट्टी, वनस्पति और जैविक पदार्थों से मिलकर निर्मित होती है। इस झील पर दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ स्थित है। ये भारत के रामसर स्थलों में से एक है। शिल्प ग्राम। केंद्र सरकार ने एक ही स्थान पर शिल्प और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए वस्त्र को पर्यटन से जोड़ने के अंतर्गत आठ शिल्प ग्रामों की कार्य योजना शुरू की है। इन ग्रामों में शामिल है ओडिशा का रघुराजपुर, आंध्र प्रदेश में तिरुपति, गुजरात में वदाज, उत्तर प्रदेश में नैनी, कर्नाटक का अनेगुंडी, तमिलनाडु का महाबलीपुरम, उत्तर प्रदेश का ताजगंज और राजस्थान का आमेर। शिल्पग्राम दस्तकारी को सामूहिक रूप से कारीगरी के लिए स्थायी और लाभकारी आजीविका विकल्प के रूप में विकसित करेंगे और इस तरह से ये देश की समृद्ध शिल्प विरासत की रक्षा करेंगे। पर्युषण पर्व। ये जैनों का एक महत्वपूर्ण त्योहार है। इसका आयोजन वर्षा ऋतु के बीच में तब होता है जब जैन भिक्षु और भिक्षुणी यात्रा करना बंद कर देते हैं। इस दौरान ये एक समुदाय के साथ रहकर उन्हें निर्देशित और उनका मार्गदर्शन करते हैं। पर्युषण का मतलब है स्थायी या एक साथ आना। ये पर्व पिछले वर्ष में किए गए पापों की स्वीकारोक्ति और उनके लिए क्षमा मांगने के साथ समाप्त होता है।
और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है। ये मध्य एशिया में स्थित एक दोहरा भू आबद्ध देश है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे तक ये सोवियत संघ का हिस्सा था। उज्बेकिस्तान दो प्रमुख नदियों, उत्तर पूर्व में सिर दरिया और दक्षिण पश्चिम में अमू दरिया के बीच स्थित है। अरल सागर इसके पूर्वी भाग में स्थित है। उज्बेकिस्तान की सीमा उत्तर पश्चिम और उत्तर में कजाकिस्तान, पूर्व और दक्षिण पूर्व में किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान, दक्षिण में अफगानिस्तान और दक्षिण पश्चिम में तुर्कमेनिस्तान से लगी हैं। और दूसरा चर्चित स्थान है मोजाम्बिक। यहाँ की राजधानी मापुटो है। हाल ही में मोजाम्बिक के एक संसदीय प्रतिनिधिमंडल ने भारत की राष्ट्रपति से भेंट की है। मोजाम्बिक अफ्रीका के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है। इसकी सीमाएं उत्तर में तंजानिया, पूर्व में मोजाम्बिक चैनल, दक्षिण और दक्षिण पश्चिम में दक्षिण अफ्रीका तथा स्वाजीलैंड, पश्चिम में जिम्बाब्वे तथा उत्तर पश्चिम में जाम्बिया, मलावी और लेक न्यासा से लगती हैं। ये मोजाम्बिक चैनल द्वारा मेडागास्कर से अलग होता है। मोजाम्बिक का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट बिंगा। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपनों का और अपना विशेष ध्यान रखें। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम आपसे इजाजत लेती है। नमस्कार, थैंक यू फॉर लिसनिंग.